विदेश जाते समय माता ramabai और बाबा साहब के संवाद। बाबा साहब, रमा बड़ौदा के महाराज ने मुझे वजीफा दिया है और मैं विदेश जाकर पढ़ना चाहता हूँ, लेकिन जब मैं तुम्हारी तरफ मुड़कर देखता हूँ तो तुम्हारे पास पांच बच्चे हैं और आमदनी का भी कोई साधन नहीं है और मैं भी तुम्हें कोई पैसा देकर नहीं जा रहा हूँ। क्या ऐसी परिस्थिति में मुझे विदेश जाकर पढ़ने की अनुमति दोगी? माता ramabai, बाबा साहब ये बात सच है कि मेरे पास पांच बच्चे हैं और आमदनी का भी कोई साधन नहीं है, लेकिन मैं आपको भरोसा दिलाती हूँ कि आप अपनी पढ़ाई को पूरी करके आना, इन पांच बच्चों का पेट मैं खुद पाल लूंगी। और जब माता ramabai बाबा साहब को भरोसा दिलाती हैं तो बाबा साहब विदेश चले जाते हैं। माता ramabai मुंबई की गलियों से गोबर उठाकर लाती और उससे उपले बनाकर मुंबई की गलियों में बेचती। उपले बेचकर जो पैसा आता अपने बच्चों का पेट पालती। इतना पैसा नहीं था कि वह अपने बच्चों की परवरिश कर पाती। देखते ही देखते उनका बड़ा बेटा दामोदर बीमार हो गया। इलाज के पैसे नहीं थे, इलाज नहीं कराया और दामोदर इस दुनिया को छोड़कर चला गया। यह बात माता ramabai ने बाबा साहब को नहीं बताई। बाबा साहब कहते हैं कि रमा, मैं यहाँ अगर एक वक्त का खाना खाता हूँ तब भी मेरा काम नहीं चल रहा है। मैं अपना जीवन बड़ी मुश्किल से व्यतीत कर रहा हूँ। मैं अपना सुबह का नाश्ता दोपहर में करता हूँ और शाम को पानी पीकर काम चलाता हूँ। और मैं जानता हूँ कि तुम्हारे सामने भी बहुत विफल परिस्थिति है। तुम्हारे पास भी पांच बच्चे हैं और आमदनी का भी कोई साधन नहीं है। फिर भी अगर हो सके तो मुझे कुछ पैसे भेज देना। इधर माता ramabai ने बड़ी मुश्किल से कुछ पैसे इकट्ठा किए थे, लेकिन उनकी बेटी इंदु बीमार हो जाती है। अब माता ramabai के सामने एक बहुत बड़ा सवाल था कि वह उस पैसे से अपने बेटी का इलाज कराए या अपने पति को दिए हुए वचन को निभाए। लेकिन एक माँ ने फैसला किया और वह पैसा बाबा साहब को भेज दिया और इधर उनकी बेटी इंदु ने भी दम तोड़ दिया। यह बात भी माता ramabai ने बाबा साहब को नहीं बताई और बाबा साहब पढ़ते रहे और कुछ समय के बाद बाबा साहब अपनी पढ़ाई छोड़कर बड़ौदा के महाराज की रियासत में नौकरी करने के लिए आते हैं तो माता ramabai खुश हो जाती है और कहती है कि अब मेरा पति डॉक्टर बनकर आया है, अब मेरा पति नौकरी करेगा, तनख्वाह कमा कर लाएगा, अब तो मैं अपने बच्चों को पेट भरकर खाना खिलाऊंगी, अब तो मेरी जिंदगी के दिन बदल जाएंगे। बाबा साहब जब दफ्तर में काम करते हैं तो चपरासी से बोलते हैं, चपरासी जरा मुझे फाइल ला कर देना। चपरासी फाइल को भी डंडे से उठाकर देता है। बाबा साहब कहते हैं कि ये क्या बदतमीजी है, क्या यह हो रहा है, तू एक चपरासी होकर मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहा है। चपरासी, अंबेडकर तुम पढ़ लिख कर जरूर आए हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम हमारी बराबरी करोगे। तुम आज भी नीच हो और तुम्हारे साथ काम करके मैं अपना धर्म नष्ट नहीं कर सकता। बाबा साहब, ये क्या मतलब है, मेरे साथ तेरा धर्म कैसे नष्ट हो सकता है और तू जानता है कि मैं तुझे नौकरी से निकाल सकता हूँ। चपरासी, अंबेडकर यह बात मैं अच्छे से जानता हूँ कि तुम मुझे नौकरी से भले ही निकाल दो, लेकिन मैं तुम्हारे साथ रहकर दफ्तर में काम नहीं कर सकता। बाबा साहब, मैं ऐसे अपमानजनक स्थान पर और अधिक नौकरी नहीं कर सकता। बाबा साहब ने ग्यारहवें ही दिन अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया और अपने घर के लिए निकल गए और बड़ौदा के रेलवे स्टेशन पर पहुंच जाते हैं। वहां उनकी ट्रेन चार घंटे लेट होती है तो बाबा साहब एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाते हैं। बाबा साहब कहते हैं कि मैं पहले ये सोचता था कि हमारे लोग मरे पशुओं को उठाते हैं, उनकी खाल खींचते हैं और उनका मांस खाते हैं। हमारे लोग दूसरों की तरह गंदगी को अपने सर पर उठाकर फेंकते हैं। मेरे लोग गंदे रहते हैं, उनके पास पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं होते और उनके पास पैसा भी नहीं होता। तो हो सकता है कि यह लोग हमारे लोगों से इसीलिए यह व्यवहार करते हैं। हो सकता है यह लोग हमारे लोगों को इसलिए नीच कहते हैं। लेकिन आज तो मैंने यूरोप के कपड़े पहने हैं, अमेरिका और जापान की यूनिवर्सिटी से शिक्षा प्राप्त की है और एक अधिकारी बनकर मैं आया हूँ। जब ये मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हैं तो जो मेरे समाज के अशिक्षित और अनपढ़ लोग हैं तो ये उनके साथ कैसा व्यवहार करते होंगे। रोते हुए, अगर मैं अपने समाज को इस गुर्बत और गुलामी से आज़ाद नहीं करा पाया तो मैं वापस बड़ौदा लौटकर नहीं आऊँगा, मैं खुद को गोली मार लूँगा। बाबा साहब जब नौकरी छोड़कर अपने घर पहुंचते हैं तो यह बात माता ramabai को पता चलती है तो माता ramabai को बहुत दुख होता है। बाबा साहब कहते हैं कि रमा, मैं नौकरी तो करता था लेकिन वहाँ का चपरासी मुझे फाइल डंडे से बांध कर देता है, पानी के घड़े को उठाकर अलग रख देता है। वहाँ के लोग ने भी मुझे मारने की योजना बनाई। ऐसे अपमानजनक स्थान पर मैं नौकरी नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने नौकरी छोड़ दी। ramabai, बाबा साहब आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसा काम करिए, मैं आपके साथ हूँ। फिर बाबा साहब को अपनी अधूरी पढ़ाई और बड़ौदा रेलवे स्टेशन पर किए गए संकल्प का ख्याल आता है तो बाबा साहब विदेश जाकर हम सब की गुलामी का कारण जो हिंदू धर्म के ग्रंथों में लिखा है उसे खोजते हैं। इधर उनका तीसरा बेटा रमेश भी इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है। इस प्रकार से बाबा साहब के तीन बच्चे कुर्बान हो जाते हैं। और जब बाबा साहब विदेश से लौट कर आते हैं और हमारी गुलामी व नीचता का कारण हमें बताते हैं, मैं कड़ी मेहनत और लगन से यह जान पाया हूँ कि हमारे समाज के लोगों के साथ जो नीचता भरा और गुलामी का व्यवहार हो रहा है उसका कारण हिंदू धर्म के जो ग्रंथ हैं उनमें लिखा हुआ है। और मैं आज यह घोषणा करता हूँ कि 25 दिसंबर 1927 को पूरे देश के मीडिया को सूचना देकर हिंदू धर्म और पवित्र ग्रंथ को अग्नि भेंट चढ़ाकर आप सबको आज़ाद कराऊंगा। बाबा साहब 25 दिसंबर सन 1927 को हजारों लाखों की संख्या में हजारों लाखों की संख्या के सामने हिंदू धर्म उस ग्रंथों को वह मनुस्मृति को अग्नि की भेंट चढ़ाकर आप सबको हम सबको इस नीचता और जिल्लत भरी जिंदगी से आज़ाद कराते हैं। नान कंचन रतु बाबा साहब जल्दी से घर चले आइए, आपके पुत्र राजरतन की तबीयत बहुत खराब है और माता ramabai ने आपके लिए बुलावा भेजा है। जैसे ही बाबा साहब दौड़कर घर पहुंचते हैं तो राजरतन को गोदी में लेते हैं तो राजरतन भी दम तोड़ता है। अपने चौथे बेटे की मौत पर पति के सामने माता ramabai क्या कहती हैं? रोते हुए बाबा साहब बस करो, बाबा साहब अब तो बस करो, आपके समाज सुधार की लालसा ने और ज्ञान पाने की लालसा ने मेरा पूरा घर उजाड़ दिया। मैंने एक एक करके अपने चार बेटों को दफन कर दिया। बाबा साहब अब तो बस करो। बाबा साहब, रमा तुम तो मुझे रो रो के बता पा रही हो, मैं तो रो भी नहीं सकता। मैं तो रोज ऐसे सैकड़ों बच्चों को मरते हुए देखता हूँ। रमा तुम चुप हो जाओ, रमा तुम चुप हो जाओ। बाबा साहब मैंने आज तक आपकी हर बात मानी है और इस बात को भी मानती हूँ और चुप हो जाती हूँ, लेकिन आप मुझे इतना बता दो कि आप बड़े फक्र से कहते थे कि तुम्हारा बेटा राजरतन देश पर राज करेगा, लेकिन अब यह दुनिया में ही नहीं रहा तो बताओ ये कैसे देश पर राज करेगा? बाबा साहब मुझे बता दो कि यह कैसे देश पर राज करेगा? रमा, यह सच है कि तुम्हारा यह पुत्र अब इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन मैं तुम्हें भरोसा दिलाता हूँ और राजरतन के पार्थिव शरीर की सौगंध खाकर कहता हूँ कि मैं अपने जीवन में ऐसा काम करूँगा कि हर रमा की कोख से पैदा हुआ राजरतन और हर माँ की कोख से पैदा हुआ बेटा इस देश पर राज करेगा। मैं तुम्हें भरोसा दिलाता हूँ। इतना कहने के बाद बाबा साहब अपनी जेबों में हाथ डालते हैं और राजरतन के कफन के लिए उनकी जेब में एक पैसा तक नहीं होता। इस बात को माता ramabai जानती हैं और माता ramabai अपनी साड़ी का टुकड़ा फाड़कर राजरतन के ऊपर डाल देती है और बाबा साहब को ख्याल आता है कि मुझे गोलमेज सम्मेलन के लिए लंदन जाना है और बाबा साहब राजरतन के पार्थिव शरीर को छोड़कर घर की ओर से लंदन निकल जाते हैं। तभी पीछे से उनका भाई दौड़कर आता है और कहता है, भाई भीम तुम पागल हो गए हो, यह तुम्हारा पुत्र है, यह तुम्हारा पुत्र मरा पड़ा है और तुम्हें विदेश जाने की सूझ रही है। तुम कैसे बाप हो जो अपने पुत्र को इस अवस्था में छोड़कर विदेश जा रहे हो और यह समाज क्या कहेगा? अपने पुत्र को कंधा देकर उसका अंतिम संस्कार तो कर लेते। भाई मैं जानता हूँ कि यह मेरा पुत्र मरा पड़ा है, लेकिन यह भी जानता हूँ कि अगर आज मैं गोलमेज सम्मेलन के लिए लंदन नहीं गया तो गांधी एंड कंपनी के लोग मेरे करोड़ों करोड़ों लोगों को मार डालेंगे और उनसे सारे हक और अधिकार छीन लेंगे। इसलिए मैं एक पुत्र की खातिर अपने करोड़ों करोड़ों लोगों को बलि चढ़ने नहीं दे सकता। तुम यह सब लोग संभाल लोगे। ऐसा कहते हुए बाबा साहब गोलमेज सम्मेलन के लिए लंदन चले जाते हैं और आज आपके जो बच्चे हैं, आपका जो समाज है, जो हक और अधिकार लेकर आप जी रहे हैं, अपने बच्चों को अच्छे अच्छे कपड़े, अच्छी शिक्षा, अच्छी नौकरियों में भेज रहे हैं, उसका श्रेय केवल बाबा साहब को जाता है। और आपके जो लोग हैं, वह इस बात को अपने बच्चों को बताने में शर्माते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।